हेलो फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको अनवांटेड हेयर को रिमूव करने का यानी कि अनचाहे बालों को दूर करने का एक Effective Home Remedy बताने जा रही हूँ। इससे आपके चेहरे और शरीर के अनचाहे बाल दूर होंगे, जड़ से दूर हो जाएंगे। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को क्लिक कर ले नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। चेहरे और शरीर के अनचाहे बालों को दूर करने के लिए सबसे पहले आपको लेना होगा रोज वाटर यानी कि गुलाब जल। गुलाब जल हमारी त्वचा को खूबसूरत बनाता है, साथ ही इसके इस्तेमाल से हमारी त्वचा पर अगर टैनिंग है तो वो टैनिंग को भी दूर करता है और दाग धब्बों को भी मिटाता है। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है हल्दी। थोड़ी सी मात्रा में आपको हल्दी मिक्स करनी है। हल्दी के इस्तेमाल से आपके अनचाहे बाल जड़ से दूर होंगे, साथ ही आपकी त्वचा की खूबसूरती भी बनी रहेगी। हल्दी अनचाहे बालों की जड़ों को कमजोर बनाता है, जिससे बाल टूटने और गिरने लगते हैं। अब इसमें आपको नमक लेना है, थोड़ी सी मात्रा में आपको नमक लेना है। नमक के इस्तेमाल से अनचाहे बाल जड़ से दूर हो जाते हैं, परमानेंटली रिमूव हो जाते हैं। इसके बाद आपको इसमें थोड़ी सी मात्रा में ग्लिसरीन इस्तेमाल करना है। कुछ बूंदे, दो या तीन बूंदे इसमें आपको ग्लिसरीन मिक्स करनी है, जो आपकी त्वचा को सॉफ्ट बनाए, बनाएगा और ग्लोइंग बनाएगा। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद अब आपको इसका इस्तेमाल करना है। आपको लेना है कॉटन बॉल और इसे आपको इसमें डिप करना है। फिर आप अपने अनचाहे बालों वाले स्थान पर इसे लगाएं और हल्के से आपको मसाज करनी है, जिसे अच्छी तरह से एब्जॉर्ब हो जाए आपकी त्वचा में। इसे आप लगभग 10 से 15 मिनट तक लगा के रखें, फिर नॉर्मल पानी से अपनी त्वचा को आप धो लें। जिस जगह से आपको अनचाहे बालों को रिमूव करना है वहां पर इसे इस्तेमाल करें। आपके अनचाहे बाल जड़ से दूर हो जाएंगे और परमानेंटली रिमूव हो जाएंगे। यह बहुत ही ज्यादा असरदार है। इसका इस्तेमाल करके देखिए। आप चाहे तो इसे रोजाना इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर हफ्ते में तीन बार या चार बार जरूर इस्तेमाल करें, आपको काफी लाभ मिलेगा। आप इसे चेहरे और शरीर के बाकी हिस्सों में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। बेल बटन को क्लिक कर लेना है वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।